नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब कोई ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं प्राचीन भारत की सबसे शानदार पुस्तक और एक प्रमाणिक पुस्तक मानी जाती है, जिसके लेखिका Upinder Singh हैं, Upinder Singh मैम हैं। और यह पुस्तक प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत का इतिहास पाषाण काल से बारहवीं शताब्दी तक है और यह पियर्सन पब्लिकेशन की ओर से छपती है। यह पुस्तक, इस पुस्तक को मैं अमेजॉन से मंगवाया था। Upinder Singh मैम की एक पुस्तक आती है जो ancienthistory, इसकी इंग्लिश ट्रांसलेटर बुक है, मतलब ये इंग्लिश का ट्रांसलेटर बुक है और इसका अनुवादक हितेंद्र अनुपम ने किया है और यह इंग्लिश का ट्रांसलेटर बुक है। तो उसमें आपको थोड़ा पढ़ने में शब्द थोड़े कठिनाई जाएगा, लेकिन आपको धीरे धीरे आपको सब समझ में आ जाएगा। उतना ज़्यादा कठिन शब्द भी नहीं है इसमें, समझने के लिए आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप लोग समझ सकते हैं। एक वैज्ञानिक पद्धति की ओर से लिखी गई पुस्तक है और यह एक ऐसी प्रमाणिक पुस्तक है जो कि बहुत ही कम इसमें गलतियां मिलती हैं और ये इस पुस्तक का कोई तोड़ नहीं है। अगर आप देखें तो इस पुस्तक से क्वेश्चन बनते हैं, चाहे वह यूपीएससी क्वेश्चन हो या नेट जेआरएफ क्वेश्चन हो या कोई भी एग्जाम हो। सबसे इम्पॉर्टेंट पुस्तक यही मानी जाती है प्राचीन भारत की और एक प्रमाणिक पुस्तक मानी जाती है। और इस पुस्तक की अगर हम बात करें तो पुस्तक में ये सब आपको फोटोग्राफर चिन्ह मिलेंगे, किस पेज संख्या में कितने मानचित्र हैं, ये सब है इस पुस्तक में। और यह लेख का परिचय है। पुस्तक का लेवल सबसे शानदार है, पुस्तक की पेज क्वालिटी ठीक है और एक अच्छे लेख का पुस्तक की शुरुआत आप लोग देख सकते हैं। इसमें अच्छे अच्छे मैप हैं जिनसे स्टूडेंट को पढ़ने में कोई कठिनाई न हो। स्टूडेंट्स मैप भी देखे और उसे अपने मैप के द्वारा अनुमान लगा सकते हैं किस समय उस समय स्थिति कैसी थी प्राचीन काल में भारत की स्थिति। ये सब सारी चीज़ें इस पुस्तक में समाहित हैं और एक अच्छे अच्छी पुस्तक ये। इसे ज़्यादा लोग यूपीएससी के लिए चुनते हैं जिनका हिस्ट्री ऑप्शनल होता है, उसके लिए बहुत ही शानदार पुस्तक मानी जाती है यह Upinder Singh मैम की प्राचीन भारत। इसे मैं फरवरी में ही मंगवा लिया था, लेकिन मैं इस पुस्तक को पढ़ सकूं और आपके सामने ला सकूं, इसलिए मैं थोड़ा देर लगा पुस्तक को दिखाने में। इस, इसके मैप वगैरह भी अच्छे हैं। पुस्तक कवर करती है आपके सारे मैटर। एक प्रमाणिक पुस्तक आप जानते ही हैं। ये लिपियाँ, प्राचीन भारत में लिपियाँ कैसी थी, हर एक टॉपिक को पुस्तक कवर करती है। नेट जेआरएफ के सिर्फ डायरेक्ट क्वेश्चन इसी से बन, बने थे, आप लोग देख सकते हैं। इस बार जो बीरगल स्मारक पत्थर से, स्मारक पत्थर से जो पूछा गया था वो आपके सामने ही है। नेट जेआरएफ में यही क्वेश्चन आया था डायरेक्ट, अगर आप देखें तो।
सिक्के सिक्के का मैप अगर आप देखें तो सबसे एक अच्छी पुस्तक है। हर एक टॉपिक को पुस्तक कवर करती है। शैल चित्रियाँ कैसी थी, पाषाण काल में मानव जीवन कैसा था। ये हथनौरा से जो एक शिशु कपाल मिला है, प्राप्त कपाल, उसका टॉपिक और इसमें मैप भी अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं। अगर आप देखें तो पुस्तक की पेज क्वालिटी तो ठीक है, लाजवाब है। पुस्तक थोड़ा आपको महँगा पड़ेगा, लेकिन अगर आप ऑनलाइन मंगवाते हैं तो मेरे को छः सौ दस में पड़ा था ये पुस्तक और इसकी कीमत सात सौ उनचास है। अगर मैं आपको और दिखाऊं तो पुस्तक का कंटेक्ट लेवल, कंटेंट लेवल बहुत अच्छा है। इसमें विद्यार्थी अपना कंटेक्ट बना सकते हैं, यानी कि आप संपर्क कर सक-, सकते हैं पुस्तक को, लॉजिक को समझने के लिए। मेरे कहने का मतलब यह है, अगर आप देखें तो इसमें हर एक टॉपिक की एक कवर करता है पुस्तक। मैप हैं जो कि पुस्तक को अपनी ओर आकर्षित करती हैं, पुस्तक के स्टूडेंट अच्छे से समझ सकें पुस्तक को, इनको कोई कठिनाई ना हो पढ़ने में, इसलिए सारी चीज़ें बनाया गया है। अगर आप देखेंगे तो इसमें यह एक कला और संस्कृति से भरमार है पुस्तक। आपको जितने कल्चर देखने को मिलेंगे, चाहे वह नवपाषाण काल को हो, सिंधु सभ्यता की हो या वैदिक काल की संस्कृति हो, सब सारी चीज़ें इस पुस्तक में समाहित है। इसमें आपको कुछ भी आपका छूटा नहीं रहेगा, जो कोई कला संस्कृति भरमार है पुस्तक में। अगर आप देखें तो हड़प्पा सभ्यता भी इतने डीप से लिखा गया है। और अगर आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो अच्छे से अध्ययन करें और इसमें इसके सारे टॉपिक को देखें। हर क्वेश्चन ये पुस्तक से छपता है, बनता है, क्योंकि यह एक प्रमाणिक पुस्तक मानी जाती है। और यह है, देख सकते हैं मध्य गंगा नदी घाटी क्षेत्र कैसा था। इसके जो अनुशोध हुए हैं, शोध हुए हैं, ये सब इसमें लिखा गया है वर्तमान परिस्थिति में। आप देखें तो दाइमाबाद की स्थिति कैसी थी। और आपको ये सारे नोट्स बनाने, पुस्तक में गैप भी है कि अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, पास में आप अपने नोट्स भी बना सकते हैं अगल बगल इसमें, इसमें कोई दो राय नहीं।
अगर जो कोई यूपीएससी की तैयारी करते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट पुस्तक है। नेट जेआरएफ के लिए भी अच्छी पुस्तक है यह। अगर आपको ज़्यादा डीप में पढ़ना है, कंसेप्टुअल बुक है ये, और इसमें हर एक टॉपिक पुस्तक में ऐड है, तो आप लोग इसे ज़रूर अध्ययन करें, क्योंकि यह प्रमाणिक पुस्तक है और प्राचीन भारत से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इसी पुस्तक से बनते हैं, आप लोग जानती हैं। और एक और पुस्तक, शानदार पुस्तक है पप्पू सिंह प्रजापति की, आप उसका भी अध्ययन कर सकते हैं, वह भी एक अच्छी पुस्तक है। मैं उसको जल्द ही आप लोगों को दिखाऊंगा। चाहे आप पप्पू सिंह प्रजापति पढ़ लें या Upinder Singh, दोनों सेम ही शानदार बुक्स हैं। दोस्तों, मेरी राय में पुस्तक तो बहुत ही अच्छी है, आप लोगों को ज़रूर अध्ययन करना चाहिए। और जो कि इतिहास के विद्यार्थी हैं उन्हें तो यह पुस्तक रखनी चाहिए, क्योंकि आपके पास एक प्रमाणिक पुस्तक हो। जब भी आपको किसी भी एग्ज़ाम में कोई भी कुछ आंसर चैलेंज करने को मौका मिल सके तो आप इस पुस्तक से आप आंसर चैलेंज कर सकते हो। तो इसलिए आप लोगों को यह पुस्तक रखनी चाहिए और इसका अध्ययन करना चाहिए। इसमें कंसेप्ट लाजवाब है, मैप मैप भी आप देख सकते हैं, फोटोग्राफी एक नंबर के, पेज क्वालिटी भी शानदार है। ऐसा लगता है कि ये सीधे ए फोर साइज में प्रिंटिंग करके आया हुआ पुस्तक है। लाजवाब लाजवाब एफर्ट है पुस्तक की, इसमें कोई दो राय नहीं। आप अगर देखें तो हर एक टॉपिक कवर करती है। गुप्त काल में कैसी थी, बौद्ध स्तूप कैसे थे, बांधवगढ़ के पवित्र दान, गुफाभिलेख, वाकाटक के समय भूमि अनुदान के शर्तें कैसे। दोस्तों, मैं आप लोगों को और दिखाई दे रहा हूँ, यह मंदिर के जितने सारे चित्र हैं, पिक्चर्स हैं, आप लोग देख सकते हैं। पुस्तक का क्वालिटी अच्छी है, मैप वगैरह भी शानदार हैं। ऐसा लग रहा है कि हम कोई मैप निकलवाए हों, इस टाइप में है। पिक्चर्स शानदार है पुस्तक का। नटराज मूर्ति के बारे में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और यह परिभाषिक शब्दावली जो कि फैक्ट रूप में पूछा जाता है एग्जाम में, जैसे गण का क्या अर्थ है, ग्रंथ लिपि क्या है, कोरा औजार क्या है, कौड़ी क्या है, ये सब सारी चीज़ें इस पुस्तक में हैं। और आप लोग अपना नोट भी कर सकते हैं कुछ अगर लिखना हो। यह पुस्तक अगर जो कोई आपको समझने में थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि यह एक ट्रांसलेटेड बुक है, इसको इंग्लिश से हिंदी में अनुवाद किया गया है, तो आप लोग इसे ज़रूर पढ़ें, अध्ययन करें। और यह एक प्रमाणिक पुस्तक तो है ही है, तो आप लोगों को रखना पड़ेगा इस पुस्तक को हमेशा के लिए, और आप लोग अध्ययन करते रहें।
यह पुस्तक यूपीएससी नेट जेआरएफ के लिए बहुत ही शानदार पुस्तक है। केवीएस के लिए भी अच्छी पुस्तक है और आप इसके साथ पप्पू सिंह प्रजापति भी पढ़ सकते हैं, वह भी एक शानदार पुस्तक है। आप दोनों पुस्तकों का अध्ययन करें, इससे कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। धन्यवाद।